सोनू एक गरीब घर का लड़का था। उसे खेल कूद करना, दोस्त बनाना बहुत पसंद था, लेकिन उसके गांव में ज्यादातर अच्छे घराने के लोग रहा करते थे, जिस वजह से उन घरानों के बच्चे सोनू से दूर रहा करते थे। ऐसे ही एक दिन सभी बच्चे बगीचे में खेल रहे थे। सोनू भी वहां जाता है और उन बच्चों के साथ खेलने लगता है। तभी एक राहुल नाम का लड़का उसे धक्का करते हुए कहता है,
तेरी हिम्मत कैसे हुई हमारे साथ खेलने की? भूल गया क्या कि तू एक गरीब घर का लड़का है? तेरे तो पापा भी नहीं है इस दुनिया में, तो तू हमारे साथ नहीं खेल सकता।
अगर मैं गरीब हूँ तो क्या मैं तुम्हारे साथ खेल नहीं सकता? खेलने के लिए पैसों की ज़रूरत थोड़ी ना होती है। खेलने के लिए तो सच्चे मित्र की ज़रूरत होती है। तो क्या तुम मुझे अपना दोस्त बनाओगे?
अपनी शक्ल देखी है तूने? तू तो हम सब में सबसे ज्यादा गंदा और भिखारी नजर आता है। तुझे देख कर कोई खाना खाना छोड़ दे और तू बात करता है हमारे साथ खेलने की। <laughs>
हाँ हाँ सोनू, हमें तेरे साथ नहीं खेलना है। हमारे माता पिता भी यही बोलते हैं कि सोनू से दूर रहो, क्योंकि तू एक गरीब है और तेरे घर में किसी भी चीज़ की कोई सुविधा नहीं है। अगर तेरे कारण हमें कोई बीमारी लग गई तो हम क्या करेंगे?
लेकिन इस गांव में मेरा कोई दोस्त नहीं है। मुझे एक दोस्त की ज़रूरत है। मैं दूर दूर रहकर ही तुम्हारे साथ खेलूंगा। मैं तुम में से किसी को भी टच नहीं करूंगा।
अरे नहीं नहीं, अगर हमारे माता पिता ने हमें तुम्हारे साथ देख लिया तो वह हमें बहुत मारेंगे और हम नहीं चाहते कि तुम्हारी वजह से हमें मार पड़े। और हमारा समय बेकार मत करो, हमें खेलने दो। शाम होने वाली है, हमें घर भी जाना है अपने।
सुन लिया, यहाँ कोई भी तेरे साथ खेलना नहीं चाहता और ना तुझसे दोस्ती करना चाहता है, इसलिए अब से हमारा समय मत बर्बाद कर, चल भाग यहाँ से।
बेचारा सोनू उदास होकर वहां से जाने लगता है। उसे रास्ते में टमाटर का खेत नजर आता है। खेत बहुत बड़ा था। उस खेत में बहुत सुंदर लाल लाल टमाटर थे। सोनू खेत और टमाटर की खूबसूरती देखकर खुद को रोक नहीं पाया और उस खेत में जाकर खेत के सभी टमाटर को छूने लगता है और कहता है,
अरे तुम कितने सुंदर हो, लाल लाल गोल गोल। वैसे मेरा कोई दोस्त नहीं है, तो क्या तुम मेरे दोस्त बन सकते हो? मैं तुम्हारे साथ खेल सकता हूँ क्या टमाटर? पता नहीं भगवान ने हमें गरीब क्यों बनाकर भेजा है। अगर मेरे पापा भी जिंदा होते तो शायद हम भी अमीर होते, हमारे पास भी सारी चीज़ें होती, लेकिन भगवान ने तो मेरे पापा को बुला लिया अपने पास। शायद मेरे पापा बहुत अच्छे इंसान थे, इसलिए भगवान ने मेरे पापा को अपने पास बुला लिया। अच्छा टमाटर, अब मैं घर जा रहा हूँ, शाम होने वाली है, माँ घर पर चिंता कर रही होगी। मैं कल फिर से तुम्हारे पास आऊँगा और कल हम ढेर सारी बातें करेंगे। अपना ख्याल रखना टमाटर।
थोड़ी देर बाद सोनू वहां से अपने घर आ जाता है।
उसके हाथ पैर में बहुत मिट्टी लगी थी। मिट्टी देख उसकी माँ सुनीता कहती है, हे भगवान, ये क्या कर रखा है बेटा तूने? पूरे शरीर पर मिट्टी लगा रखी है। कहाँ पर खेलने गया था तू?
माँ, मेरा ना एक नया दोस्त बना है। मैं अपने दोस्त के साथ था, इसलिए मुझे थोड़ा सा समय लग गया। और आपको तो पता ही है, खेत में कितनी सारी मिट्टी होती है, इसलिए मेरे हाथ पैरों में मिट्टी लग गई है।
अच्छा तो आखिरकार मेरे बेटे के दोस्त बन ही गए। क्या नाम है तुम्हारे दोस्त का? जरा मुझे भी तो बताओ।
नाम तो मुझे भी नहीं पता माँ। जिस दिन मुझे उसका नाम पता चलेगा ना, उस दिन मैं आपको बताऊंगा उसका नाम। अभी तो फ़िलहाल हमारी दोस्ती हुई है।
अच्छा बाबा, ठीक है। जिस दिन नाम पता चल जाए, उस दिन मुझे नाम बता देना उसका। अब चलो खाना वाना खा लो, बहुत समय हो चुका है। सोनू की माँ पानी से उसके हाथ पैर को धोती है और उसको बैठाकर खाना खिलाती है। खाना खिलाते वक्त सोनू की माँ बोलती है, याद है ना सोनू, मैंने तुम्हें क्या समझाया था कि तुम्हें पढ़ लिख कर एक कामयाब इंसान बनना है। खेलकूद अपनी जगह है, लेकिन पढ़ाई में कोई लापरवाही नहीं। स्कूल में जैसा टीचर कहती है, तुम्हें वैसा ही करना है और कभी भी टीचर से झूठ मत बोलना, कभी भी अपनी टीचर से बदतमीजी मत करना। टीचर जो बोले वैसा तुम्हें समय से करना है।
हाँ माँ, पूरे क्लास में सबसे अच्छा स्टूडेंट हूँ मैं। टीचर मुझे बहुत प्यार करती है। वह कहती है, सोनू पढ़ने में बहुत अच्छा है।
ये तो बहुत अच्छी बात है। चलो खाना खाकर पढ़ाई कर लो। ऐसे ही अगली सुबह सोनू स्कूल जाता है और वहां मन लगाकर पढ़ाई करता है। थोड़ी देर बाद सोनू के स्कूल की छुट्टी हो जाती है। सोनू अपने घर आ जाता है। सोनू को बार बार अपने दोस्त टमाटर से मिलना था। सारा काम खत्म करने के बाद सोनू फिर से टमाटर के खेत में जाता है। इस बार टमाटर में कुछ और नए टमाटर भी उग गए थे। एक टमाटर सबसे अलग था। उस टमाटर के दो मुंह थे। ये देख सोनू उसी दो मुंह वाले टमाटर के पास जाता है।
अरे, तुम तो बाकी टमाटर से बहुत अलग हो। तुम्हारे दो मुंह हैं। ये कैसा अलग टमाटर है? एक काम करता हूँ कि मैं तुम्हें अपने घर लेकर जाता हूँ। पूरे खेत में मुझे सिर्फ तुम ही पसंद आए हो। अब मैं तुम्हारे साथ ही खेलूंगा।
सोनू वो टमाटर तोड़कर अपने साथ उसको घर ले आता है। सोनू टमाटर को देखकर बहुत खुश होता है और कहता है,
तो अब बताओ, तुम्हें मेरा घर कैसा लगा? हाँ, मेरा घर थोड़ा सा छोटा है, लेकिन मेरे घर में तुम्हारे लिए बहुत सारी जगह है, क्योंकि इस घर में सिर्फ मैं और मेरी माँ रहते हैं। आज से तुम भी मेरे घर में ही रहोगे।
तभी वो दो मुंह वाले टमाटर सोनू को देखकर मुस्कुराते हैं और कहते हैं, कैसे हो सोनू? वैसे मुझे तुम भी बहुत अच्छे लगे।
भले ही तुम्हारा घर छोटा है, लेकिन अब तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब मैं हूं ना तुम्हारे साथ। टमाटर को बोलता देख सोनू हैरान था।
अरे, तुम तो बोल सकते हो, तुम्हारी दो दो आंखें भी हैं, ये कैसा टमाटर है?
मैं एक जादुई टमाटर हूँ, इसलिए मेरे दो मुंह हैं। एक मुंह से मैं बोलता हूँ और दूसरे मुंह से मैं जादू करता हूँ।
जादू? कैसा जादू कर सकते हो तुम?
अच्छा, एक बात बताओ, तुम्हें खाने में सबसे ज्यादा पसंद क्या है?
मुझे खाने में सबसे ज़्यादा छोले भटूरे, मोमोज, पिज़्ज़ा और चॉकलेट, यह सब बहुत पसंद है, लेकिन मैं तो गरीब हूँ, इसलिए मैं यह सब नहीं खरीद सकता।
अब से तुम गरीब नहीं हो, अब से तुम मेरे दोस्त हो, इसलिए तुम्हारे पास अब किसी भी चीज की कोई कमी नहीं रहेगी। जादुई टमाटर अपनी जादुई शक्तियों से सोनू के पास खूब सारा उसका मन पसंदीदा खाना लाकर रख देता है। सोनू पेट भरकर खाना खाता है। तभी उसे अपनी माँ की याद आ जाती है और वह जादुई टमाटर से कहता है,
मैंने खाना तो खा लिया, लेकिन अपनी माँ को पूछा ही नहीं। मेरी माँ ने तो वही रूखी सूखी दाल चावल खाकर अपना पेट भरा होगा। मैंने यह सब खा लिया, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा।
तुम चिंता क्यों करते हो? मैं हूं ना तुम्हारे साथ। मैं तुम्हारी माँ के लिए भी खाना मांग देता हूँ। जादुई टमाटर सोनू की माँ के लिए भी खाना मंगवा देता है। सोनू वह खाना लेकर अपनी माँ के पास जाता है। इतना सारा पकवान देखकर सोनू की माँ कहती है, ये सब क्या है बेटा? इतना सारा पकवान तेरे पास कहाँ से आया? कहाँ से लाया है ये सब?
माँ, मैंने आपसे कहा था ना कि मेरा एक नया दोस्त बना है। आज मैं आपको अपने नए दोस्त से मिलवाना चाहता हूँ। यहाँ आ जाओ जादुई टमाटर।
तभी वहां पर उड़ता हुआ जादुई दो मुंह वाला टमाटर आ जाता है। जादुई दो मुंह वाला टमाटर देखकर सुनीता भी हैरान थी। सोनू अपनी माँ को सारी बात बता देता है, जिसके बाद सुनीता जादुई दो मुंह वाले टमाटर से कहती है, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया जादुई टमाटर, तुम्हारी वजह से ना मेरे बेटे को एक नया दोस्त मिल गया है। मैं अब चाहती हूँ कि तुम अब मेरे बेटे का ख्याल रखना। अरे आप चिंता मत करो, मैं सोनू के साथ साथ इस घर की भी रक्षा करूंगा। अब से आपको किसी भी चीज की कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। ऐसे ही अगले दिन सोनू सुबह सुबह स्कूल जा रहा था। बाकी सभी बच्चे स्कूल बस में बैठकर स्कूल जा रहे थे, तो वही सोनू पैदल स्कूल जा रहा था। तभी वहां पर जादुई टमाटर आ जाता है। जादुई टमाटर सिर्फ और सिर्फ सोनू को ही दिखाई दे रहा था। अरे सोनू, सारे बच्चे बस में बैठकर जा रहे हैं और तुम हो कि पैदल जा रहे हो।
अरे बस में जाने के लिए पैसे लगते हैं और मेरे पास पैसे नहीं हैं। मेरे घर में कमाने वाली सिर्फ मेरी माँ है और मैं अपनी माँ को ज़्यादा तकलीफ़ नहीं दे सकता, इसलिए मैं पैदल स्कूल जाता हूँ।
तुम तो बहुत समझदार हो। अच्छा, क्या तुम मेरी सवारी करना पसंद करोगे?
तुम्हारी सवारी?
जादुई टमाटर विशाल टमाटर का रूप ले लेता है और अपनी पीठ पर सोनू को बिठाकर स्कूल छोड़ देता है। अब से जादुई टमाटर समय से सोनू को स्कूल लेने आया जाया करता। ऐसे ही एक दिन सोनू की स्कूल से छुट्टी हो जाती है। सोनू बहुत उदास था। तभी वहाँ जादुई टमाटर आता है। सोनू को उदास देखकर जादुई टमाटर कहता है, अरे क्या हुआ, उदास क्यों हो? अब मेरे होते हुए भी तुम्हें उदास होना पड़े तो क्या फायदा मेरा?
अब तुम बताओ ना जादुई टमाटर, मैं क्या करूँ? स्कूल में दो महीने की फीस नहीं गई है और अभी तो मेरी माँ के पास पैसे भी नहीं हैं। वह मेरी स्कूल की फीस कहाँ से जमा करेगी? अब अपनी माँ से कैसे बोलूँ इस बारे में?
बस इतनी सी बात है, तुम चिंता मत करो, घर चलो, मैं तुम्हें बताता हूँ कि क्या करना है। जादुई टमाटर सोनू को अपनी पीठ पर बैठाकर घर ले आता है और घर आने के बाद जादुई टमाटर अपने दूसरे मुंह से खूब सारे पैसे निकालने लगता है और वह सारे पैसे सोनू की माँ को देते हुए कहता है, ये लो सोनू, मैंने तुम्हारी माँ को खूब सारे पैसे दे दिए हैं। अब इन पैसों की मदद से तुम्हारी माँ स्कूल की फीस भी जमा कर देगी, साथ ही अपनी ज़रूरत का हर सामान खरीद लेगी। अब से तुम्हें किसी भी चीज़ की कोई परेशानी नहीं होगी, क्योंकि मैं हूँ तुम्हारे साथ। मैं यहाँ तुम्हारी मदद करने आया हूँ। साथ ही अब तो तुम मेरे बेस्ट फ्रेंड बन चुके हो। अब मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया तुम्हारा जादुई टमाटर, तुमने हमारी बहुत मदद की है। तुम्हारी वजह से ही मैं हर बुरी सिचुएशन को अच्छे से हैंडल कर पा रही हूँ, वरना अकेले ये सब कुछ कर पाना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। सुनीता और सोनू दोनों हमेशा के लिए जादुई टमाटर को अपने पास ही रख लेते हैं। जादुई टमाटर भी खुशी-खुशी उनके साथ रहने के लिए तैयार हो जाता है। साथ ही दोनों माँ बेटे बहुत ही साधारण रूप से अपनी हर ज़रूरत को पूरा करते हुए अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं।
अंकित ने गुस्से में थाली को आगे की तरफ सरका दिया और अपनी माँ से कहा,
मैं नहीं खाऊंगा ये कद्दू की सब्जी, मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। मेरे लिए कोई दूसरी सब्जी बना दो।
सुनो अंकित बेटा, मैं बार बार रसोई में खड़े होकर कुछ नहीं बनाने वाली। तुम्हें यही खाना होगा जो घर के सभी सदस्य खा रहे हैं।
तो ठीक है, मैं भूखा रह लूंगा लेकिन खाना नहीं खाऊंगा। ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? माँ ने जो बना कर दिया है चुपचाप खा लो।
पिता के डर से अंकित ने चुपचाप थाली अपनी तरफ सरका ली और खाना खाने लगा। उसे इस तरह करता देख उसके दादा दादी हंसने लगे और उसकी बहन उसे चिढ़ाने लगी। अंकित के पिता सुनील एक छोटी सी नौकरी करते थे और कम पैसों में प्रभा पूरी तरह घर को चलाने की कोशिश करती थी।
भरा पूरा परिवार था, उसमें महीने में एक दो मेहमान आ जाते थे। प्रभा अगर दो पैसे बचाने की सोचती भी तो वो भी खर्च हो जाते हैं। इसीलिए वो बाजार से सस्ती सब्जियां खरीद कर लाती और हर बार उसे कद्दू सबसे सस्ता लगता है, इसीलिए एक बड़ा सा कद्दू उठा लाती। वैसे तो घर में कद्दू किसी को भी पसंद नहीं था, लेकिन घर की हालत को देखकर और प्रभा की मेहनत को देखकर कोई कुछ नहीं बोलता था। पर पिछले कई बारी से अंकित हमेशा कद्दू की सब्जी बनने पर घर में कलेश करने लगा था। खाना खाकर सब सोने के लिए चले जाते हैं। अंकित बहुत देर तक पढ़ता रहता है और उसके बाद उसे भी नींद आ जाती है। सपने में वो देखता है उसे एक बहुत बड़ा कद्दू बुला रहा है।
तुम कद्दू होकर बोल रहे हो? चले जाओ यहाँ से, मुझे कद्दू बिल्कुल भी पसंद नहीं है। क्यों पसंद नहीं है? देखो तो मैं कितना मोटा ताजा हूँ, मेरे से बनाई गई सब्जी कितनी स्वादिष्ट होती है, यहाँ तक कि मेरे से बनाई गई मिठाई को सभी लोग बड़े चाव से खाते हैं। फिर तुम्हें कद्दू क्यों पसंद नहीं है? करते होंगे तुम्हें सब लोग पसंद, लेकिन मुझे कद्दू पसंद नहीं है तो बस नहीं है। तुम्हारी बनाई हुई सब्जी मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती और मुझे समझ में नहीं आता तुम में कौन सी खूबी है जिसका बखान तुम मेरे सामने कर रहे हो। लगता है मेरी माँ को भी तुम में खूबियां नजर आती हैं, तभी हर बारी एक बड़ा कद्दू उठा लाती है।
ये सुनकर जादुई कद्दू अंकित के सामने बैठ जाता है और बहुत देर तक इधर उधर देखता रहता है।
अब इधर उधर क्या देख रहे हो? मैंने कहा ना तुम यहाँ से चले जाओ। और तुम मेरे पास क्या कर रहे हो? तुम्हें तो किसी सब्जी वाले के पास होना चाहिए या किसी खेत में। सोचो अगर मैं कुछ ऐसा कर दूं कि तुम्हारी मनपसंद चीज तुम्हें दूं तो क्या तुम मुझे पसंद करने लगोगे? तुम मुझे बेवकूफ समझ रहे हो। तुम्हें पता है इस साल मैं दसवीं क्लास में हूँ और मेरे से इंटेलिजेंट बच्चा क्लास में कोई भी नहीं है। तुम सोच रहे हो कि मैं तुम जैसे एक मोटे कद्दू के बहकावे में आ जाऊंगा? पहले तो तुम मुझे बार बार ये मोटा मोटा बोलना छोड़ दो। ये भी मेरी एक खूबी है, मैं इतना मोटा और इतना बड़ा होता हूँ कि लोग एक ही बारी में मुझे ले जाते हैं और फिर कई दिन तक सब्जी बनाते हैं। मेरी सब्जी हर जगह बनती है, पूजा में भी और शादियों में भी। जिस तरह तुम्हें तुम्हारी खूबी पता है कि तुम इंटेलिजेंट हो, इसी तरह मुझे भी मेरी खूबी पता है। मैंने बस तुमसे पूछा है कि अगर मैं तुम्हारे लिए कुछ अच्छा करूं तो क्या तुम मुझे पसंद करने लगोगे? अच्छा, एक सब्जी क्या कर सकती है, बताओ मुझे जरा। मैं एक जादुई कद्दू हूं। मैं तुम्हारे इस घर को महल बना सकता हूँ। तुम्हारे पास में बढ़िया बढ़िया गाड़ियां हो सकती हैं। तुम्हारे घर में हीरे चांदी सोना सब हो सकता है। यहाँ तक कि तुम्हें मैं राजा बना सकता हूँ।
जादुई कद्दू की बात सुनकर अंकित हंसने लगता है।
अब तुम हंस क्यों रहे हो? क्या तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं है? अगर तुम्हें इतना ही जादू आता है तो तुम ऐसा कमाल क्यों नहीं कर लेते कि तुम दिखने में सुंदर लगो, तुम पतले हो जाओ और तुम्हारी बनाई हुई सब्जी मुझे पसंद आ जाए।
तुम्हारे कहने से मैं अपना रंग रूप नहीं बदल सकता। मैं कद्दू हूँ और मुझे कद्दू ही रहना पसंद है और इसी तरह मोटा ताजा भी। हाँ अगर तुम कहते हो कि तुम्हें मेरी बनाई हुई सब्ज़ी पसंद आ जाए तो ये लो।
तभी अंकित देखता है कि वहाँ पर बहुत सुंदर तरीके से बनी हुई कद्दू की सब्ज़ी पूरी रखी हुई है।
खाकर देखो और बताओ क्या ये सब्ज़ी अच्छी नहीं है? ना बाबा ना, मेरा तो पेट भरा हुआ है, मैं और खाना नहीं खा सकता। अब तुम बहाना बना रहे हो, मैं अभी तुम्हारा पेट खाली कर देता हूँ और फिर तुम मुझे ये सब्ज़ी खाकर बताओ।
तभी अंकित को अपना पेट हल्का लगने लगता है। वो जादुई कद्दू के कहने पर सब्ज़ी पूरी खाता है और फिर खाता ही चला जाता है। उसने आज से पहले इतनी स्वादिष्ट कद्दू की सब्ज़ी नहीं खाई थी।
अब क्या कहते हो? अब तो तुमने सारी सब्ज़ी भी खा ली है। सचमुच, ये तो बड़ी ही हैरानी की बात है, मैंने कद्दू की सब्ज़ी खाई है, पर कुछ भी कहो, ये बहुत ही मज़ेदार बनी थी। देखो, अब सुबह होने वाली है, पूरी रात तुमने बातों में ही निकाल दी, मैं तुम्हें और जादू दिखा ही नहीं पाया, जल्दी तुमसे फिर मिलने के लिए आऊँगा।
ये कहकर जादुई कद्दू वहाँ से गायब हो जाता है। अंकित की आँख खुलती है तो वो इधर उधर देखता है। फिर वो समझ जाता है कि वो तो कोई सपना देख रहा था, कोई जादुई कद्दू वहाँ पर नहीं थी। सुबह दोनों भाई बहन स्कूल चले जाते हैं। सुनील अपनी ड्यूटी पर चला जाता है। प्रभा अपने सास ससुर के साथ में बैठकर चाय पी रही थी कि तभी उसकी सास बोलती है, अरे प्रभा, मैं तो तुझे बताना ही भूल गई। आज कुसुम आ रही है अपने बच्चों के साथ, घर में बढ़िया सा खाना बना लेना। इतनी बड़ी बात आप भूल गई। अब दीदी के आने तक मैं सारे घर का काम कैसे खत्म करूँगी? और फिर बाज़ार जाकर सब्ज़ी भी तो लानी है। अरे परेशान मत हो, वो सुबह नहीं आ रही है, शाम को आ रही है। तब तक बच्चे भी आ जाएँगे, घर का काम भी कर लेगी और मैं हूँ ना तेरी मदद करने के लिए। प्रभा जल्दी से चाय खत्म करके घर के कामों में लग जाती है। दोपहर को दोनों बच्चे स्कूल से आ जाते हैं तो प्रभा अंकित से कहती है कि बाज़ार से एक बड़ा सा कद्दू खरीद कर ले आओ।
पर माँ, कल ही तो तुम रात को कद्दू की सब्ज़ी खाई है, अब क्यों?
तुम्हें पता है ना, तुम्हारी बुआ आ रही है, वो भी अपने बच्चों के साथ में। इतने सारे लोगों के लिए मैं पनीर की सब्ज़ी नहीं बना सकती और बाकी सब्जियों के दाम पता है ना तुम्हें। जितना कहती हूँ उतना सुनो अंकित। अंकित गुस्से में अपना बैग फेंक देता है और पैसे लेकर कद्दू खरीदने चला जाता है। उसे मंडी में एक अच्छा बड़ा कद्दू दिखाई देता है। वो उस कद्दू को देखकर सपने में आए हुए कद्दू के बारे में सोचने लगता है। वो हूबहू वैसा ही दिखाई दे रहा था। अंकित उसे खरीद लेता है और अपने सर पर रखकर घर की तरफ़ आते हुए सोचने लगता है।
कल रात को माँ ने कद्दू की सब्ज़ी बनाई, सपने में कद्दू की सब्ज़ी खाई और अब फिर कद्दू की सब्ज़ी खानी है। हे भगवान, ऐसा क्यों नहीं होता कि घर में दो चार किलो पनीर फ्रिज में रखा हो? कितने दिन हो गए मटर पनीर नहीं खाया, शाही पनीर नहीं खाया, कढ़ाई पनीर नहीं खाया। और तो और रोज इतना दूर पैदल चलकर जाना होता है, एक स्कूटी भी बाबा ने नहीं दिलाई। काश सब कुछ हो जाता, पर नहीं जी, घर में तो कद्दू महाराज ही जाएँगे।
वो घर के अंदर जैसे ही घुसता है तो देखता है बुआ अपने बच्चों के साथ खड़ी हैं और सारा परिवार भी हैरानी से फ्रिज के पास खड़ा है और उसके आँगन में एक स्कूटी खड़ी है।
बुआ, तुमने स्कूटी खरीद ली?
अरे तुम कौन सी स्कूटी की बात कर रहे हो? हम तो यहाँ पर फ्रिज को देखकर ही परेशान हैं। अंकित जब फ्रिज के अंदर देखता है तो वो भी हैरान हो जाता है। उसमें काफ़ी सारा पनीर रखा हुआ था। मटर पनीर, कढ़ाई पनीर और शाही पनीर की सब्ज़ियाँ बनी रखी थी। वो कभी फ्रिज को देख रहा था तो कभी उस कद्दू को देख रहा था, जिसे उसने अभी अभी मेज पर रखा था। आखिर ये सारी सब्ज़ियाँ हमारे फ्रिज में कहाँ से आई और इतना सारा पनीर, मैंने तो पनीर पिछले छह महीने से खरीदा ही नहीं है। आखिर ये चमत्कार हमारे साथ ही क्यों? अंकित को सारा माजरा समझ में आ जाता है। वो अपनी माँ को अंदर कमरे में ले जाता है और उन्हें बताता है कि उसे रात को एक जादुई कद्दू का सपना आया था और बाज़ार से वो वैसा ही कद्दू खरीद कर लाया है और रास्ते भर वो इन्हीं चीज़ों के बारे में सोच रहा था। अरे पागल हो गए हो क्या? भला ऐसा कभी होता है?
ये तो मुझे पता नहीं होता है या नहीं होता है, लेकिन अभी अभी जो कुछ हुआ है वो इस जादुई कद्दू की वजह से हुआ है। रुको, मैं अभी उसे लेकर आता हूँ और उससे कुछ और मांग कर देखता हूँ।
अंकित भागकर बाहर जाता है और कद्दू उठाकर अंदर ले जाता है और कद्दू से कहता है,
आज माँ को खाना ना बनाना पड़े, सब कुछ तैयार कर दो। बढ़िया बढ़िया टेस्टी खाना, खीर, पूरी हलवा, आइसक्रीम।
इधर अंकित कुछ बोलता है, उधर उसकी बुआ शोर मचाने लगती हैं कि रसोई में खीर, हलवा, पूरी, आइसक्रीम पता नहीं कहाँ से आ गए हैं। हाँ इसका मतलब तुम सच में कोई जादुई कद्दू उठाकर लाए हो। तभी सुनील भी घर आ जाता है, वो भी सारी चीज़ों को हैरानी से देख रहा था। प्रभा उसे भी कमरे में लेकर आती है और जादुई कद्दू की सारी बात बता देती है। ये सुनकर उसका पति खुश हो जाता है। फिर वो अंकित को बुलाकर जादुई कद्दू से अपने लिए सुंदर सा घर माँगता है और देखते ही देखते उनका घर एक बड़े से घर में बदल जाता है। ये देखकर बुआ बहुत हैरान हो जाती है और इस तरह अचानक जादू से सब कुछ होने की बात को बोलती है। ये सब इस जादुई कद्दू की वजह से हो रहा है, जिसे अंकित लेकर आया है और ये अंकित की ही बात मानता है। ये लो, जिस लड़के को कद्दू की सब्ज़ी ही पसंद नहीं थी, उसे जादुई कद्दू मिल गया है। सुनो अंकित, इससे कहकर मुझे भी अमीर बना दो। अंकित ऐसा ही करता है, तभी वहाँ पर बहुत सारा पैसा आ जाता है। वो अपनी बुआ को दे देता है, वो भी खुश हो जाती हैं और फिर सारा परिवार वो खाना खाता है, जो जादुई कद्दू की वजह से वहाँ पर आया था। अगले दिन सुबह बहुत सारा पैसा लेकर बुआ अपने घर चली जाती हैं और अंकित जादुई कद्दू से कहकर बहुत सारी चीज़ माँगता है। अब वो गरीब नहीं थे, अमीर हो चुके थे और उनके पास हर तरह का सामान था। यहाँ तक कि उसके बाबा ने अपना एक बड़ा सा डिपार्टमेंटल स्टोर खोल लिया। अब सबकी लाइफ बड़ी ही हैप्पी हैप्पी हो गई थी कि तभी एक रात फिर अंकित को सपना आता है।
अब बताओ, अब तुम्हें मैं पसंद हूँ या नहीं? तुम मेरी सबसे फेवरेट सब्ज़ी बन गए हो। तुम्हें पता है, अब मैं कद्दू की सब्ज़ी भी बड़े खुश होकर खाता हूँ और उसका स्वाद बिल्कुल वैसा ही होता है जैसे मैंने उस दिन सपने में खाया था। तो फिर ठीक है, अब मैं किसी और तुम्हारे जैसे अंकित को ढूंढता हूँ जिसे कद्दू की सब्ज़ी पसंद ना हो। तुम एंजॉय करो और ये जो कुछ भी मैंने तुम्हें दिया है ये तुम्हारे पास हमेशा रहेगा और तुम्हारे बाबा का काम भी बहुत अच्छा चलेगा। मैं तुम्हें बहुत मिस करूँगा जादुई कद्दू। मैं भी तुम्हें बहुत मिस करूँगा। चलो फिर मिलता हूँ।
ये कहकर जादुई कद्दू चला जाता है। अंकित उठकर बाहर आता है तो देखता है वहाँ पर जादुई कद्दू नहीं था और उसके बाद अंकित और उसका परिवार सब बहुत खुश रहते हैं।